पेड़ और यात्री। एक बार सूखी भूमि के बीच में एक विशाल पेड़ अपना चौड़ा तना और कई शाखाओं के साथ खड़ा था। पेड़ सैकड़ों हज़ारों यात्रियों को आराम और पनाह देता था। चार शहर और कई गाँवों के पास स्थित होने के कारण पेड़ यात्रियों को आपस में मिलने के लिए सबसे बढ़िया जगह थी। एक दिन दो यात्री एक लंबी सैर के बाद पेड़ के पास पहुँचे। उनकी मंजिल पास के शहरों में से एक था। गर्मी और धूप के कारण यात्रियों को पेड़ के नीचे आराम करने में बहुत खुशी मिली। थकावट की वजह से सब वही पेड़ के नीचे ढेर हो गए। ठंडी छाव और नरम हवा का आनंद लेते हुए वह थोड़ी देर के लिए सो गए। कुछ देर के बाद यात्रियों में से एक को भूख लगने लगी। उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं था। भूखा यात्री खाने के लिए फल की खोज में पेड़ की तरफ़ देखने लगा। पेड़ पर कुछ नहीं मिलने पर वह यात्री पेड़ को कोसने लगा। ओ, यह सिर्फ़ एक बेकार का पेड़ है और इसके पास हमें खिलाने के लिए तो कुछ भी नहीं है, ना ही कोई फल और ना ही कोई सुपारी। यह किसी काम का नहीं है। अन्य यात्री ने उसे शांत रहने को कहा। फिर भी भूखे आदमी ने पेड़ को कोसना जारी रखा। पेड़ यात्री का कोसना बर्दाश्त नहीं कर पाया और दुखी होके भी मज़बूत आवाज़ में बोला, तुम इतने अकृतज्ञ कैसे हो सकते हो मेरी तरफ़? बस तुम अपनी हालत के बारे में सोचो। जब इतनी गर्मी और सूखी धूप में यहाँ पहुँचे थे, मैंने तुम्हें एक शांत और आरामदायक जगह दी, ताकि तुम आराम से सो सको। अगर मैं नहीं होता तो तुम अभी तक मर गए होते। मैंने तुम्हारी जान कड़कती धूप से बचाई और तुम मुझे ही अपमानित कर रहे हो। यात्री को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने तुरंत पेड़ से माफ़ी मांगी। इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि हमें अपने आशीर्वादों के लिए हमेशा आभारी रहना चाहिए।